Raghav Chadha जी जिस प्रकार से एक बंगले के लिए लड़ रहे हैं और कोर्ट से उन्हें राहत नहीं मिली, अब कोर्ट ने उल्टा कर दिया है जो उनको एक राहत बीच में मिली थी इंटरिम। इस लड़ाई में बंगले की लड़ाई से ऐसा लगता है कि जो आम आदमी पार्टी ने बड़ी बड़ी चीजें कही थी शुरू में, हम गाड़ी नहीं लेंगे, बंगला नहीं लेंगे, ये सब कहने की बातें थी। अब इनका मूल फोकस रह गया है कि हमें बंगला ही मिलना चाहिए, किस टाइप का बंगला मिलना चाहिए। एक यहाँ पर वो लड़ रहे हैं कि मुझे बड़ा बंगला मिलना नहीं मिलना चाहिए, छोटा नहीं मिलना चाहिए। केजरीवाल जी मेरे लिए एक आलीशान शीश महल होना चाहिए। तो इनकी सबकी जो लड़ाइयां हैं वो जनता की सेवा से लेना देना नहीं है, एकमात्र बंगला, गाड़ी, घोड़ा, ये सब जो इनकी सुविधाएं हैं उसकी लड़ाई है। और शराब घोटाले पे तो आज तक कोई स्पष्ट जवाब तो दिया नहीं कि क्यों घोटाला हुआ है, घोटाले में जो आरोप लगे जा रहे हैं इसके सीधे जवाब क्या है। तो ये आम आदमी पार्टी के राजनीतिक दोहरेपन को दर्शाता। टिप्पणियों से हटके पहली बात केजरीवाल जी और आम आदमी पार्टी को ये जवाब देना पड़ेगा कि दिल्ली की शराब नीति पे सीधा जवाब क्यों नहीं देते। उनसे प्रश्न पूछा जाता है, भाई ये घोटाले के अलग-अलग पहलू है कि आपने पुराने पॉलिसी को हटाया, नए लाए, जब घोटाले की बात है कि प्रोसीजर नहीं हुआ, शराब कंपनियों को फायदा दिया गया, तो पुराने को वापस ले आए, नए को फेंक दिया इन्होंने। तो इस पे आज तक सफाई तो दी नहीं है। कोई सवाल इनसे पूछते तो कहेंगे दिल्ली की शिक्षा नीति पे बात करिए, या अलायंस वाले हमारी समर्थन करेंगे तो नहीं करेंगे। इससे थोड़ी ना कोई बात बनती है। जो मूल आरोप है उनके ऊपर उस पे आज तक कोई सफाई आम आदमी पार्टी की नहीं आई। इससे यह स्पष्ट होता है कुछ छुपाया गया है। जो जांच एजेंसीज अपनी काम कर रहे हैं उसमें उन्होंने अलग-अलग लोगों को, नेताओं को हिरासत में लिया हुआ है। कोर्ट से इन नेताओं को राहत नहीं मिली। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं जो दस्तावेज हैं, जो इन्वेस्टिगेशन है, जांच है, उसमें कुछ ऐसी बातें हैं जो शंका के घेरे में आती हैं और आम आदमी पार्टी इससे नहीं बच पाएगी जब तक वो सीधा जवाब नहीं देंगे, नहीं तो कोर्ट में मामला तो चल ही रहा है। Raghav Chadha जी जिस प्रकार से एक बंगले के लिए लड़ रहे हैं और कोर्ट से उन्हें राहत नहीं मिली, अब कोर्ट ने उल्टा कर दिया है जो उनको एक राहत बीच में मिली थी इंटरिम। इस लड़ाई में बंगले की लड़ाई से ऐसा लगता है कि जो आम आदमी पार्टी ने बड़ी बड़ी चीजें कही थी शुरू में, हम गाड़ी नहीं लेंगे, बंगला नहीं लेंगे, ये सब कहने की बातें थी। अब इनका मूल फोकस रह गया है कि हमें बंगला ही मिलना चाहिए, किस टाइप का बंगला मिलना चाहिए। एक यहाँ पर वो लड़ रहे हैं कि मुझे बड़ा बंगला मिलना नहीं मिलना चाहिए, छोटा नहीं मिलना चाहिए। केजरीवाल जी मेरे लिए एक आलीशान शीश महल होना चाहिए। तो इनकी सबकी जो लड़ाइयां हैं वो जनता की सेवा से लेना देना नहीं है, एकमात्र बंगला, गाड़ी, घोड़ा, ये सब जो इनकी सुविधाएं हैं उसकी लड़ाई है। और शराब घोटाले पे तो आज तक कोई स्पष्ट जवाब तो दिया नहीं कि क्यों घोटाला हुआ है, घोटाले में जो आरोप लगे जा रहे हैं इसके सीधे जवाब क्या है। तो ये आम आदमी पार्टी के राजनीतिक दोहरेपन को दर्शाता। टिप्पणियों से हटके पहली बात केजरीवाल जी और आम आदमी पार्टी को ये जवाब देना पड़ेगा कि दिल्ली की शराब नीति पे सीधा जवाब क्यों नहीं देते।
उनसे प्रश्न पूछा जाता है, भाई ये घोटाले के अलग अलग पहलू है कि आपने पुराने पॉलिसी को हटाया, नए लाए, जब घोटाले की बात है कि प्रोसीजर नहीं हुआ, शराब कंपनियों को फायदा दिया गया, तो पुराने को वापस ले आए, नए को फेंक दिया इन्होंने। तो इस पे आज तक सफाई तो दी नहीं है। कोई सवाल इनसे पूछते तो कहेंगे दिल्ली की शिक्षा नीति पे बात करिए, या अलायंस वाले हमारी समर्थन करेंगे तो नहीं करेंगे। इससे थोड़ी ना कोई बात बनती है। जो मूल आरोप है उनके ऊपर, उस पर आज तक कोई सफाई आम आदमी पार्टी की नहीं आई। इससे यह स्पष्ट होता है कुछ छुपाया गया है। जो जांच एजेंसीज अपनी काम कर रहे हैं उसमें उन्होंने अलग अलग लोगों को, नेताओं को हिरासत में लिया हुआ है। कोर्ट से इन नेताओं को राहत नहीं मिली। तो इसका मतलब है कहीं ना कहीं जो दस्तावेज है, जो इन्वेस्टिगेशन है, जांच है, उसमें कुछ ऐसी बातें हैं जो शंका के घेरे में आती हैं और आम आदमी पार्टी इससे नहीं बच पाएगी जब तक वो सीधा जवाब नहीं देंगे। नहीं तो कोर्ट में मामला तो चल ही रहा है।